EZONE Marathi education channel पर आप सभी का स्वागत। विद्यार्थी मित्रों, आज हम व्याकरण स्वाध्याय बारहवीं कक्षा बोर्ड एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए आप देखने वाले हैं कि बोर्ड एग्ज़ाम में आपको व्याकरण में जो अलग-अलग प्रकार का व्याकरण आता है, उस व्याकरण में आपको काल परिवर्तन करना, मुहावरे, रस पहचानना पंक्तियों में या अलंकार पहचानना पंक्तियों में से, इसके बारे में आज इस लाइव ऑनलाइन स्ट्रीमिंग लेक्चर में आप देखने वाले हैं एग्ज़ाम के तौर पर, जो कि आपको first term board exam paper इसके लिए महत्वपूर्ण है। चलिए देखेंगे काल परिवर्तन करना। निम्नलिखित वाक्यों का दी गई सूचना के अनुसार काल परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखना है। कौन बहन हम जैसे भुक्कड़ को भाई बनाएगी, सामान्य वर्तमान काल में आपको लिखना है। चलिए सामान्य वर्तमान काल में क्या हो जाएगा? कौन बहन हम जैसे भुक्कड़ को भाई बनाती है। दूसरा है देखिए, उनके अस्त व्यस्त जीवन को व्यवस्थित करने के लिए असफल प्रयासों का स्मरण कर मुझे आज भी हंसी आ जाती है। दूसरा है अपूर्ण भूतकाल में उसे परावर्तित करना है। उनके अस्त व्यस्त जीवन को व्यवस्थित करने के असफल प्रयासों का स्मरण कर मुझे आज भी हंसी आ रही थी, ऐसा लिखना है। उसके बाद तीन, उनकी व्यथा की सघनता जानने का मुझे एक अवसर मिला था। पूर्ण वर्तमान काल में परावर्तित करना है। उनकी व्यथा की सघनता जानने का मुझे एक अवसर मिला है। पंत के साथ तो रास्ता कम अखरता था, पर अब सोचकर ही थकावट होती है। सामान्य भविष्यकाल में लिखना है। पंत के साथ तो रास्ता कम अखरता था, पर अब सोचकर ही थकावट होगी। और उसके बाद निराला जी अपने शरीर, जीवन और साहित्य सभी में असाधारण है। पूर्ण भूतकाल में परावर्तित करना है। निराला जी अपने शरीर, जीवन और साहित्य सभी में असाधारण थे। इसी तरह उसके बाद अलंकार निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में उद्धृत अलंकार पहचान कर उसका नाम लिखना है।
सबई सहाकर सहायक सबल के कोट न निवल सहाय, पवन जगावत आग ही दीपही देत बुझाए। इस इस पंक्तियों में जो अलंकार है उसे पहचानना है। तो अलंकार है दृष्टांत अलंकार। कौन सा है? दृष्टांत। दूसरा, दूसरी वाक्यों की पंक्तियां हैं, ऊंची नीची सड़क बुढ़िया के कुबड़ सी, नंदनवन सी फूल उठी छोटी सी कुटिया मेरी। उपमा अलंकार का यह उदाहरण है। उसके बाद कहती हुई यो उत्तरा के नेत्र जल से भर गए, हिम के कणों से पूर्ण मानो हो गए पंकज नए। तो उत्प्रेक्षा अलंकार का उदाहरण है। उसके बाद वह शर इधर गांडीव गुण से भिन्न जैसी ही हुआ, घड़ से जयद्रथ का इधर सिर छिन्न जैसे ही हुआ। अतिशयोक्ति अलंकार का उदाहरण है। उसके बाद क्रमांक तीन में आता है रस पहचानिए। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में से उद्धृत रस पहचान कर आपको लिखना है। राम के रूप निहारती जानकी कंकन के नग की परछाई, यातई सबई सुधी भूली गई, करटे की रही पल टारत नाही। तो यह श्रृंगार रस है। कौन सा रस है? श्रृंगार रस। राम ही बाम समेत पठई वन, शोक के भार में भुजो भरथाई, जो धनु हाथ धरे रघुनाथ, तो आज अनाथ करो दशरथ। तो यह रौद्र रस, रौद्र रस का उदाहरण है। देख रावा मात ही निज अद्भुत रूप अखंड, रोम रोम प्रति लगे कोटि कोटि ब्रह्मांड। अद्भुत रस यहाँ पर पंक्तियों में से दिख रहा है। उसके बाद मुहावरे लिखने हैं। मुहावरों का अर्थ वाक्यों में प्रयोग करके लिखिए। आंखों में धूल झोंकना, धोखा देना। साइबर क्राइम से अच्छे अच्छे लोगों की आंखों में धूल झोंक कर लाखों रुपए ऐंठ लिए जाते हैं। आंखें बिछाना, अति उत्साह से स्वागत करना। स्वामी जी के दर्शन के लिए श्रद्धालु आंखें बिछाए हुए थे। कान में कौड़ी डालना, गुलाम बनना। अंग्रेजों ने भारी संख्या में भारतीय मजदूरों के कान में कौड़ी डाल रखा था। कंगाली में आटा गिला, तो यहाँ भी विपत्ति में और विपत्ति आना। रघु ने पहले से ही काफ़ी कर्ज ले रखा था। बरसात में उसके घर का एक हिस्सा गिर जाने के बाद कारण उसका इंतज़ाम करना कंगाली में आटा गीला हो गया। तलवे चाटना, खुशामद करना। अपना काम करवाने के लिए बड़े बड़े लोगों के, सरकारी अधिकारियों के तलवे चाटने पड़ते हैं।
वाक्य शुद्धिकरण में वाक्य शुद्ध करके फिर से लिखना है। निराला जी अपनी युग के विशिष्ट प्रतिभा है। निराला जी अपने युग की विशिष्ट प्रतिभा है, ऐसा लिखना था। सत्य की मार्ग सरल है, तो सत्य का मार्ग सरल है, ऐसा अच्छा करना था। मनुष्य जाति की नासमझी की इतिहास क्रूर और लंबा है। मनुष्य जाति की नासमझी का इतिहास क्रूर और लंबा है। निराला जी अपना शरीर, जीवन और साहित्य सभी असाधारण है। निराला जी अपने शरीर, जीवन और साहित्य सभी असाधारण है। उनके जीवन पर संघर्ष के जो आघात है वे उनकी हार के शक्ति के प्रमाण पत्र है। उनके जीवन पर संघर्ष के जो आघात है वे उनकी हार के शक्ति के प्रमाण पत्र है। उस इसी तरह विद्यार्थी मित्रों, आज हमने बारहवीं कक्षा हिंदी का जो व्याकरण स्वाध्याय है, स्वाध्याय दो अंत तक देखा। आप सभी ने EZONE Marathi EDUCATION channel पर आप देख रहे हैं। इसी तरह विद्यार्थी मित्रों, आपको इसी चैनल पर board exam paper, practice paper आपको इस चैनल पर देखने के लिए मिलेंगे। तो आप सभी को मेरी ओर से धन्यवाद।